आयुर्वेद के अनुसार खाली पेट रोजाना एक आंवला खाने से मिलते हैं कई फायदे। सुबह की दिनचर्या न केवल हमें अच्छा महसूस कराती है, बल्कि यह हमारे संपूर्ण स्वास्थ्य और रोग प्रतिरोधक क्षमता और लंबे समय में आंत के कार्यों में सुधार भी करती है। ऐसी ही एक सुबह की आदत है खाली पेट एक आंवला चबाना, जिसे संपूर्ण स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए कहा जाता है। Hello friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ खाली पेट एक आंवला खाने के 10 बड़े फ़ायदों के बारे में। वीडियो के लास्ट में हम बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान के बारे में भी, और फ्रेंड्स इसको कितनी मात्रा में, कब और कैसे खाना चाहिए। तो फ्रेंड्स पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स वीडियो को लास्ट तक ज़रूर फॉलो करें जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos, bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। आयुर्वेद के अनुसार आंवला पोषक तत्वों का बेहतरीन सोर्स है, जिसमें प्रा, प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट्स और विटामिन सी की उच्च मात्रा होती है, जो प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करती है, ऊतकों को पोषण देती है और शरीर से धीरे-धीरे विषाक्त पदार्थों को हटाने में मदद करती है। आंवले में पाए जाने वाले पोषक तत्व। 100 ग्राम आंवले में 44 calorie, 10.18 gram carbohydrate, 0.88 gram protein, 0.58 gram वसा, 4.3 ग्राम फाइबर, 252 milligram vitamin C, 290 IU vitamin A, 25 milligram calcium, 0.31 milligram iron और 20 मिलीग्राम फास्फोरस होता है। फ्रेंड चलिए आइए अब बात कर लेते हैं खाली पेट एक आंवला खाने के 10 बड़े फायदों के बारे में। नंबर वन, इम्यून पावर को बढ़ाता है। आंवला विटामिन सी से भरपूर होता है, जो प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है और शरीर को संक्रमण और बीमारियों से लड़ने में मदद करता है। यह मौसमी खांसी, सर्दी से भी लड़ने में सहायक होता है। नंबर टू, पाचन स्वास्थ्य में सुधार करे। आंवला पाचन एंजाइमों को उत्तेजित करता है और आंत के स्वास्थ्य को सुधार करता है, जिससे पाचन और पोषक तत्वों के अवशोषण में सहायता मिलती है। यह कब्ज और अन्य पाचन समस्याओं को भी रोकने में मदद करता है। नंबर थ्री, त्वचा के स्वास्थ्य में सुधार। आंवला में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स और विटामिन सी कोलेजन उत्पादन को बढ़ावा देते हैं, जो त्वचा को जवान बनाए रखता है, झुर्रियों को कम करता है और त्वचा की बनावट में सुधार करता है। नंबर फोर, बालों के लिए फायदेमंद। आंवला का नियमित सेवन बालों के स्वास्थ्य में सुधार कर सकता है, जिसमें बालों का झड़ना कम होना, समय से पहले सफ़ेद बालों को रोकना और बालों की वृद्धि को बढ़ावा देना शामिल है। इसमें आयरन और कैरोटीन की उच्च मात्रा होती है। नंबर फाइव, हार्ट अटैक के जोखिम को कम करता है।
आंवला खराब कोलेस्ट्रॉल एलडीएल के को कम करने और अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने में मदद करता है, जिससे हृदय रोग के जोखिम को कम किया जा सकता है। यह रक्तचाप को नियंत्रित करने में भी मदद करता है। नंबर सिक्स, वजन घटाने में सहायक। आंवला मेटाबॉलिज्म को बढ़ावा देता है और शरीर के विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है, जिससे ये वजन घटाने की योजना में सहायक बनता है। इसमें उच्च मात्रा में विटामिन सी होता है, जो मेटाबॉलिज्म को बढ़ावा देता है, वसा को जलाने में मदद करता है। इसके फाइबर की मात्रा संतृप्त को बढ़ाती है, भूख को कम करती है और कैलोरी सेवन को नियंत्रित करती है। नंबर सेवन, आँखों की रोशनी में सुधार। आंवला में मौजूद कैरोटीन आँखों के स्वास्थ्य में सुधार करता है, दृष्टि को बेहतर बनाता है और मोतियाबिंद और आयु संबंधी दृष्टि समस्याओं को रोकने में मदद कर सकता है। एट, ब्लड शुगर के स्तर को नियंत्रित करे। आंवला रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है, जिससे ये मधुमेह के रोगियों के लिए लाभकारी है। यह मधुमेह संबंधी जटिलताओं के जोखिम को कम करने में भी मदद करता है। नंबर नाइन, सूजन को कम करता है। आंवले में शक्तिशाली सूजन रोधी गुण होते हैं जो शरीर में सूजन को कम कर सकते हैं और गठिया जैसी स्थितियों को कम कर सकते हैं। नंबर टेन, शरीर को डिटॉक्सीफाई करे। विशेषज्ञों के अनुसार आंवला शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है और ये यकृत के कार्य को समर्थन देता है, जो संपूर्ण डिटॉक्सिफिकेशन और अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। चलिए आइए बात कर लेते हैं एक दिन में कितने आंवले खाने चाहिए। प्रतिदिन लगभग एक से दो आंवला खाने की सलाह दी जाती है। आप अपने स्वाद के अनुसार भी ले सकते हैं। इसे कच्चा या जूस के रूप में भी खाया जा सकता है। हालांकि औषधीय प्रयोजनों के अलावा आंवला का उपयोग करने से पहले आमतौर पर चिकित्सक से परामर्श के अनुसार ही इसका उपयोग करना चाहिए। फ्रेंड चलिए आइए बात कर लेते हैं आंवला खाने का सही तरीका क्या है। आंवले को रात भर भिगोकर रख दें, सुबह खाली पेट पानी पी लें। आंवले को पानी में उबालकर पिएं या खाएं। आंवले का मुरब्बा खाएं। आंवले का चूर्ण गर्म पानी और शहद के साथ ले सकते हैं। आंवले का जूस पिएं। आंवले का पाउडर गुनगुने पानी में मिलाकर चेहरे पर लगाएं। सूखे आंवले को लोहे की कढ़ाई में भून कर पीस लें और मेहंदी के पेस्ट में मिलाकर बालों पर लगाएं। आंवले से कौन सा रोग ठीक हो सकता है? आंवले में vitamin C, protein, fibre, vitamin B five, vitamin B six, copper, manganese, potassium जैसे ताकतवर तत्व होते हैं। यह आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाते हैं और दिल, किडनी, लीवर की बीमारियों से दूर रखते हैं। इस फल का उपयोग अकेले या अन्य पौधे के साथ संयोजन के कई बीमारियों में इलाज के लिए किया जाता है, जैसे कि सामान्य सर्दी और बुखार, मूत्रवर्धक, रेचक, यकृत टॉनिक, शीतलक, पेट संबंधी व्रण परिवर्तनकारी, ज्वरनाशक, सूजनरोधी, बाल टॉनिक के रूप में, पेप्टिक अल्सर और अपच को रोकने के लिए और पाचक के रूप में।
कौन सी बीमारी में आंवला नहीं खाना चाहिए? हाइपर एसिडिटी वाले लोगों को भूलकर भी खाली पेट आंवले का सेवन नहीं करना चाहिए। इससे पेट में तेज जलन और एसिडिटी हो सकती है। खून की बीमारी वाले लोग आंवले में एंटी प्लेटलेट गुण होते हैं। इसका मतलब है कि ये खून के थक्कों को बनने से रोक सकता है। फ्रेंड चलिए आइए अब बात कर लेते हैं किन लोगों को आंवले को नहीं खाना चाहिए। जिन लोगों को हाइपर एसिडिटी है उन्हें आंवला नहीं खाना चाहिए। जिन लोगों को ब्लड शुगर लेवल कम रहता है उन्हें आंवला नहीं खाना चाहिए। जिन लोगों को जल्द सर्जरी करानी है उन्हें आंवला नहीं खाना चाहिए। जिन लोगों को त्वचा या स्कैल्प रूखी है उन्हें आंवला नहीं खाना चाहिए। जिन लोगों को हाइपरटेंशन या किडनी की समस्या है उन्हें आंवला नहीं खाना चाहिए। प्रेग्नेंट और ब्रेस्ट फीड कराने वाली महिलाओं को ज़्यादा आंवला नहीं खाना चाहिए, इससे पेट खराब हो सकता है। बात कर लेते हैं आंवला खाने के कुछ साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान के बारे में। इसका सेवन करने से शरीर में सोडियम का स्तर बढ़ जाता है, जिससे किडनी अपना काम सही तरीके से नहीं कर पाती, जिसकी वजह से ये शरीर में पानी भरना शुरू हो जाता है और हाई ब्लड प्रेशर की समस्या पैदा होने लगती है। आंवले में मौजूद विटामिन सी का अधिक सेवन करने पर यूरिन में जलन महसूस हो सकती है। तो फ्रेंड्स, I hope आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos, bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch.